आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
Hello friends, welcome to Doubtnut. हमारा आज का क्वेश्चन दिया गया है कि पराग कणों को द्रव्य नाइट्रोजन minus one ninety six degree Celsius में कई वर्षों तक भंडारित करना संभव है। इस प्रकार भंडारित पराग कणों का प्रयोगबीज भंडार बैंक की भांति पराग कण भंडारों बैंकों के रूप में फलन प्रजनन कार्यक्रम में किया जा सकता है। तो हमें यह कथन दे रखा है, इसका हमें उत्तर ज्ञात करना है कि यह जो कथन है यह सत्य है या असत्य है। तो आइए इस प्रश्न का हम उत्तर देख लेते हैं। तो क्या होता है कि जो तरल या जो द्रव्य नाइट्रोजन होती है, ठीक है, उससे क्या कर सकते हैं, तरल या जो द्रव्य नाइट्रोजन होती है उस नाइट्रोजन में हम वर्षों से, उस नाइट्रोजन में हम वर्षों से जो पराग कण हैं, क्या कर सकते हैं, जो पराग कण हैं उन पराग कणों को संग्रहित कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, उन पराग कणों को संग्रहित कर सकते हैं। यानी कि संग्रहित करना क्या है, संग्रहित करना संभव है, ठीक है। और इसे क्या कहा जाता है, और इसे क्रायो प्रिजर्वेशन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे, इसे क्रायो प्रिजर्वेशन भी कहा जाता है, ठीक है। यानी कि इससे क्या कर सकते हैं हम, इसको प्रिजर्व कर सकते हैं, सुरक्षित रख सकते हैं, ठीक है। जो पराग कणों को लिक्विड नाइट्रोजन में कई वर्षों तक उसको संग्रहित किया जा सकता है, ठीक है। जिसका जो तापमान रहता है वह कितना होता है, वह 196 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। और बचत की इस पद्धति को क्या कहते हैं, इसे कहते हैं क्रायो प्रिजर्वेशन, ठीक है। कम तापमान पर लंबे समय तक जो भंडारण की क्या होता है, यह अनुमति देता है, क्योंकि इसमें क्या हो जाता है, क्योंकि यह जो कोशिका, क्योंकि यह क्या कर देता है, जो कोशिका रहती है उस कोशिका की जो वृद्धि दर रहती है, क्या रहती है, जो वृद्धि दर रहती है उसको क्या कर देता है, उसको कम कर देता है। और जो क्रायो प्रोटेक्टिव एजेंट रहते हैं वह पौधों की उम्र बढ़ने में देरी करते हैं और ठंड के कारण पौधों को कोई नुकसान भी नहीं होता, यानी कि नुकसान से बचाते हैं। तो यह जो कथन है यह यहाँ पर सिद्ध होता है सत्य। हमारा जो प्रश्न है उसका उत्तर क्या हो जाएगा, उस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा सत्य, ठीक है। तो आशा है कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया हो। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।